Hello friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Eduhumsafar सफर सफलता के। और फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं सेट नंबर तीन, जो कि यह सेट नंबर तीन जो है, जो बिहार पुलिस की जो वैकेंसी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की आई हुई है, जिसका री एग्जाम जो है सात अगस्त से होने वाला है, उसी के लिए यह Kiran Publication के द्वारा vol-3 Practice Set आया हुआ है। जो कि यह जो vol-3 Practice Set है, इसमें कुल बीस प्रैक्टिस सेट दिया गया, जो कि बीस में से एक और दो को हम कवर करा दिए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखें तो उसके लिए हम अलग से अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बना दिए, आप मेरे चैनल पे चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके आप सभी प्रैक्टिस सेट को जरूर लगा लीजिए, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया गया हूबहू जो बिहार पुलिस का जो नया सिलेबस हाल ही में जारी किया गया था उसी आधार पर इसमें क्वेश्चन दिया गया। इस वजह से सेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि इसका वीडियो जो है डेली आपको शाम को सात बजे मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगा, जो कि इसका पीडीएफ जो है एक घंटा पहले Telegram या whatsapp group में दे दिया जाता है, जो कि Telegram और whatsapp group से जुड़ने के लिए लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बगल में Bell आइकन है जिसे जरूर दबा लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं, आज हम आपको मॉडल प्रैक्टिस सेट तीन नंबर देखने वाले हैं, जो कि देख इसमें जो दिया गया है सबसे पहले हिंदी दिया गया, उसके बाद इंग्लिश दिया गया, उसके बाद मैथ्स और रीजनिंग दिया गया, उसके बाद जीके जीएस दिया गया। तो सबसे पहले हिंदी का क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि हिंदी का सबसे पहला जो क्वेश्चन आज दिया गया, जो कि बहुत आज सेट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया गया बहुत इंपॉर्टेंट दिया गया है। तो देख लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जो कि आज का पहला क्वेश्चन जो दिया गया दिया गया इनमें से कौन सा शब्द तिमिर का विलोम शब्द है। तो देख लेते हैं, दिया अंधकार दिया गया, किरण दिया गया तथा उजाला दिया गया तथा प्रकाश दिया गया है। तो इसमें तिमिर का जो विलोम जो हो जाएगा वह हो जाएगा प्रकाश हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा, जो कि तिमिर मतलब अंधेरा होता है, जो कि इसका जो हो जाएगा आपको प्रकाश हो जाएगा, इसका आंसर चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं इनमें से कौन सा शब्द कादम्बरी का समानार्थी नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कादम्बरी जो शब्द जो है इसका समानार्थी शब्द इसमें कौन सा नहीं वाला बताना है। तो पहला दिया मौन जो कि है, अगला दिया लक्ष्मी, जो कि लक्ष्मी जो है कादम्बरी का यह समानार्थी शब्द नहीं है, तो इसमें इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। बाकी मौन, सरस्वती और मदिरा जो है यह क्या है, समानार्थी शब्द है कादम्बरी का। आगे क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से गाल बजाना मुहावरे का क्या अर्थ है। तो गाल बजाने मुहावरे का अर्थ जो होता है डींग हाँकना होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि ये अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया है इनमें से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है। तो यहाँ उपसर्ग रहित कौन सा शब्द है, तो देख लेते हैं, दिया है अत्यधिक, जो कि इसमें उपसर्ग लगा हुआ है। अगला है विदेश, जो कि इसमें भी लगा हुआ है, तथा अगला है सुनयोग, जो कि इसमें भी लगा हुआ है, तथा अगला है सुरेश, जो कि सुरेश एक नाउन है, एक संज्ञा है, यह एक नाम है, इसमें कोई भी उपसर्ग नहीं लगा हुआ है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि इनमें से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है। तो देख लेते हैं इसमें शुद्ध कौन सा लिखा गया, तो इसमें दिया गया स्वर्गीय, तथा अगला है स्वर्गीय इस लिखा गया, इसमें, इसमें जो चार नंबर जो लिखा गया वो सही लिखा गया, इसका आंसर चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है ग्रामा गीत का मर्म कहानी के अनुसार कला गीत का आरंभ क्या हो जाएगा। तो इसका आरंभ जो हो जाएगा वह ग्राम गीत हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा।
जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन दिया है, दिया गया कि देखने की इच्छा के लिए इनमें से उपयुक्त शब्द कौन सा है। तो देखने की इच्छा जो होता है उसके लिए उपयुक्त शब्द जो हो जाएगा वो दीक्षा हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन दिया है, अलमारी किस भाषा का शब्द है। तो अलमारी जो भाषा जो हो जाएगा यह हो जाएगा आपको पुर्तगाली भाषा है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि विष की दांत नामक कहानी समाज के किस वर्ग की मानसिकता उजागर करती है। तो यह जो मानसिकता जो उजागर जो करती है यह बीस की दांत जो है मध्यम वर्ग का यह मानसिकता उजागर करती है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि इनमें से कौन सा शब्द वायु का पर्यायवाची है। तो देख लेते हैं वायु जो शब्द जो है इसका पर्यायवाची क्या हो जाएगा। तो यह जो हो जाएगा पहला दे पवन जो कि है, अगला है समीर जो कि ये भी है, तो यहाँ दे अनिल जो कि ये भी है, तो ये सभी हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, जो कि दिया है कि मीरा के पदों को कितने संपादित किया था। बताना आपको कि मीरा के पदों को किसने संपादित किया था। तो यह जो संपादित जो किए थे वो अली सरदार जाफरी द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अंग्रेजी का क्वेश्चन है, जो कि देख लेते हैं अंग्रेजी का सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो दिया गया in the following question out of the four alternative choose the word which best expression the meaning of the given word. तो दिया गया कोपियस, जो कि इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है प्रचुर होता है। जो कि इसका यहाँ क्या बताना है, तो यहाँ समानार्थी शब्द बताना है, तो यह जो जगह प्लेंटफुल हो जाएगा। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, तेरह नंबर जो क्वेश्चन है, in the following question out of the four alternative choose the word which is opposite in meaning of the word. मतलब यहाँ जो अपोजिट बताना है तो दिया गया एक्सट्रेनियस, जो कि इसका अर्थ होता है असंगत होता है, जो कि इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, तो यह जो जाएगा रिलीवेंट हो जाएगा। इसका जो जो हो जाएगा संगत हो जाएगा। इसका आंसर तीन नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि दिया है four word are given out of the which only one word is spelled correctly. मतलब यहाँ जो चार शब्द जो दिया गया उसमें से कौन सा सही है बताना है। तो यह जो दिया गया इसमें तीन नंबर जो है सही दिया गया है, जो कि इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है असंगति होता है इसका, या अंतर होता है। आगे देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया यहाँ the sentence given with filling the blanks दिया गया है, जो अप्रोप्रिएट वर्ड बताना है, four alternative and suggested for the each question, for the each choose the correct alternative बताना है। तो दिया है one of the reason the impressions causes such as scandal was dash their colours were too bright. तो इसका जो सही जो हो जाएगा यह हो जाएगा because हो जाएगा। इसका आंसर तीन नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन दिया है she must some time dash to run away. तो यह जो हो जाएगा हैव वांटेड हो जाएगा। She must some time have wanted to run away हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि सत्रह नंबर जो क्वेश्चन देख लेते हैं क्या देगा, तो दिया गया in the each of the question four alternative are given for the idioms and phrase बताना है यहाँ। तो देख लेते हैं क्या दिया गया है, तो दिया गया स्मूथ रफिल्ड फीचर्स। तो इसका जो आइटम्स एंड फ्रेज जो हो जाएगा तो इसका जो हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा, make people feel less preferred हो जाएगा, इसका आंसर दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन दिया यहाँ alternative choose the one word बताना, one which can be substituted of the given word बताना है। तो दिया है one who study the working of the human mind, तो इसका जो सही जो हो जाएगा या हो जाएगा साइकोलॉजिस्ट होता है, इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया in these question the sentence have been given in active voice बताना है। तो देख लेते हैं एक्टिव वॉइस क्या हो जाएगा। तो दिया है Varun ate six rotis at dinner, तो इसका जो सही जो हो जाएगा at dinner six rotis were eaten by Varun, इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं यहाँ बीस नंबर जो क्वेश्चन दिया है जो कि इसको आप लोग बना लीजिएगा। ये भी जो क्वेश्चन है पैसिव वॉइस बताना है, तो इसका डायरेक्ट आंसर बता देते हैं, इसका जो आंसर जो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि आगे जो क्वेश्चन देगा मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन देगा, जो कि इसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ मिल जाएगा, जो कि पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं अगला जो क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छत्तीस नंबर दिया गया जो कि सामाजिक विज्ञान से क्वेश्चन दिया गया, जो कि सामाजिक विज्ञान का सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया है, नीचे दी गई चारों नदियां केरल की नदियां हैं, जो कि इनमें से कौन सी नदी राज्य की सबसे दक्षिणतम नदी है। तो देख लेते हैं इसमें सबसे दक्षिणतम नदी कौन सा है। तो पहला दे न्यार नदी, तथा अगला दे पेरियार नदी, तथा अगला दे कुप्पम नदी, तथा अगला दे चिलियार नदी। तो इसमें जो हो जाएगा वो न्यार नदी जो है वह केरल राज्य के सबसे दक्षिणतम नदी है, जो कि यह तिरुवनंतपुरम जिले से होकर बहती हुई है, जो कि इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे। तो स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री जो थे वो राजकुमारी अमृता कौर हैं, इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि राजकुमारी जो कि अमृता कौर भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री बनी थी, वे दस साल तक इस पद पर रही थी, जो, जो कि अब मंत्री परिषद में कैबिनेट रैंक प्राप्त करने वाली पहली महिला थी। याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन पूछ देगा, कैबिनेट मंत्री जो है बनने वाली प्रथम महिला कौन थी, तो यह जो थी राजकुमारी अमृता कौर थी, जो कि उन्नीस सौ पचास ईस्वी में वह विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष चुनी गई थी। आगे देखते हैं, दिया है प्रतापगढ़ की लड़ाई में छत्रपति शिवाजी द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा मारा गया था। यह जो मारे गए थे इसका जो हो जाएगा इसमें दिया गया अफजल खां, तथा अगला दिया असगर खां, तथा अगला साइंगता खां, तथा सूजा खां। यह जो जगह अफजल खां हो जाएगा, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। जो कि यह प्रतापगढ़ की लड़ाई कब हुआ था, तो प्रतापगढ़ की लड़ाई जो है दस नवंबर सोलह सौ उनसठ ईस्वी में मराठा राजा छत्रपति शिवाजी और आदिल शाही जनरल अफजल खां के सेनाओं के बीच लड़ी गई थी, जो इसमें अफजल खां मारा गया था। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कौन सा पर्वत भारत के पूर्वी सीमा पर म्यांमार के साथ स्थित है। तो भारत में पर्वत जो है जो पूर्वी सीमा पर म्यांमार के साथ स्थित है, दिया गया सतपुड़ा जो कि नहीं है। अगला बिंद जो कि भारत को यह विभाजक के रूप में कार्य करता है, दो भागों में बांटने का कार्य करता है, तो ये बीच में स्थित है। तथा अगला है काराकोरम जो कि ये भी नहीं है। तथा अगला दे यहाँ पूर्वांचल, जो कि पूर्वांचल जो है यह भारत के पूर्वी सीमा पर म्यांमार के साथ स्थित है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि वित्तीय संस्थाओं द्वारा अपने अल्पकालिक दायित्वों को पूर्ति करने के योग्यता को सुनिश्चित करने हेतु अत्यधिक तरल संपत्ति के अनुपात को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? यह जो कहा जाता है वह चल निधि कवरेज अनुपात कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि तरलता कवरेज अनुपात जिसे शॉर्ट में एलसीआर कहा जाता है, यह वित्तीय संस्थानों द्वारा आयोजित अत्यधिक तरल संपत्ति के अनुपात को संदर्भित करता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है, यहाँ भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपते हैं? तो भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति जो त्याग पत्र जो सौंपते हैं वह उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, जो कि यह किस संविधान के अनुच्छेद में कहा गया है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छप्पन जो है उसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को संबोधित कर अपने पद से त्याग पत्र दे सकते हैं। आगे देखते हैं जो कि भारत के चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुराने बची हुई बराबर गुफाएं निम्नलिखित में से किस काल की है? तो यह जो काल जो है वह मौर्य साम्राज्य का है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा, जो कि यह कहाँ पे स्थित है? तो यह जो है बिहार में जहानाबाद जिले के मखदूमपुर क्षेत्र में स्थित मौर्य साम्राज्य के बराबर पहाड़ी या गुफाएं जो है स्थित है, जो कि इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम कितनी आयु होना चाहिए? तो विधानसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु जो होना चाहिए यह होना चाहिए पच्चीस साल। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, जो कि किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर, याद रखिएगा अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर बी के अनुसार विधानसभा के सदस्य होने के लिए एक व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए और 25 वर्ष से कम उम्र का नहीं होना चाहिए। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश को जारी करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसके पास है? तो यह जो शक्ति जो है वो 123 के तहत वो राष्ट्रपति के पास है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि बुग्याल हिमालय की ढलानों में ऊंचाई वाले घास के मैदान और चरागाह है, यह अधिकतर किस राज्य में पाया जाता है? तो यह जो पाया जाता है पहला दिया असम, जो कि गलत है। अगला है तमिलनाडु, जो कि यह भी गलत है। अगला है सिक्किम, जो कि यह भी गलत है। तथा अगला है उत्तराखंड, जो कि यह जो पाया जाता है उत्तराखंड में पाया जाता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किस राजा के शासनकाल के दौरान चीनी यात्री हेनसंग भारत आए थे? तो हेनसन जो भारत आए थे वो हर्षवर्धन के काल में आए थे। इसका जो आंसर जो जगह वह एक नंबर हो जाएगा, जो कि यह हेनसन की एक प्रमुख पुस्तक कौन सी है? तो हेनसन की प्रमुख पुस्तक जो है सी यू की है, जो कि इसमें भारत में उनके अनुभव के आधार पर यह सी यू की उन्होंने लिखा था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में कोलेरू झील स्थित है? तो यह कोलेरी झील झील जो स्थित जो है वह आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा, जो कि कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में स्थित भारत के सबसे बड़ी मीठे पानी की झील में से एक है, जो कि यह एशिया में सबसे बड़ी उथले ताजे पानी का झील है। जो कि यह कोलेरू झील कहाँ पे स्थित है? तो कोलेरू झील जो है कृष्णा और गोदावरी डेल्टा के बीच स्थित है। जो कि इसका जो आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया भारत 28 राज्यों और डैश संघ शासित प्रदेशों के साथ एक संघीय गणराज्य है। तो भारत में वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 जो है संघ शासित प्रदेश है। इसका जो आंसर जो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, जो कि दिया भारत के संविधान के अनुसार 2020 से पहले एंग्लो इंडिया समुदाय के कितने सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में नामित किया जा सकता था? तो यह जो किया जा सकता था वो दो, इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि पचास नंबर जो क्वेश्चन देख लेते हैं क्या देगा। तो दिया गया निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू के घर है? यह केटू का घर जो है पूर्वी काराकोरम रेंज है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक मोर्मुगाओ पोर्ट डैश में स्थित है। तो यह मोर्मुगाओ पोर्ट जो है वो कहाँ पे स्थित है? तो यह जो स्थित है देख लेते हैं उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, गुजरात और गोवा। तो यह जो स्थित जो है गोवा में है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि मोर्मुगाओ पोर्ट जो है ट्रस्ट भारत के पश्चिमी तट पर गोवा के तटीय राज्य एक बंदरगाह है, जो कि प्राकृतिक बंदरगाह के साइट पर यह अठारह सौ पचासी ईस्वी में कमीशन किया गया था, जो कि यह भारत के सबसे पुराने बंदरगाहों में से एक बंदरगाह है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने poverty and un British rule in India नामक पुस्तक लिखे हैं? तो यह जो पुस्तक जो लिखा गया दादा भाई नौरोजी के द्वारा, इसका जो आंसर जो जाएगा वह दो, दो नंबर हो जाएगा। जो कि यह poverty and un British rule India जो है यह ब्रिटेन में भारत के धन की निकासित पर ध्यान आकर्षित किया गया था इस पुस्तक में, जो कि इसका जो आंसर जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो कि प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों के विनिमय और पर्यवेक्षण की जिम्मेदारी, जिसे शहरी सहकारी बैंक यूसीबी के नाम से जाना जाता है, निम्न में से किसके साथ निहित है? तो देख लेते हैं यह किसके साथ निहित है। तो पहला ऑप्शन दिया गया भारतीय रिजर्व बैंक के गैर बैंकिंग पर्यवेक्षण विभाग, जो कि नहीं है। अगला देख लेते हैं, दिया गया है भारतीय रिजर्व बैंक का शहरी विभाग, जो कि इसके साथ यह है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो कि निम्न में से कौन सा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ भारत को लगभग दो हिस्से में बांटता है? तो यह साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ जो है भारत को दो हिस्से में बांटता है, वह जो रेखा जो है कर्क रेखा है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि कर्क रेखा जो है भारत में कुल कितने राज्यों से गुजरता है? तो कर्क रेखा जो है भारत में कुल आठ राज्यों से गुजरता है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस बी के अनुसार नगरपालिका का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु कितना होना चाहिए? तो यह नियम न्यूनतम जो आवश्यक आयु जो होना चाहिए वह इक्कीस वर्ष होना चाहिए। इसका जो आंसर जो जगह चार नंबर हो जाएगा। जो कि इसका उल्लेख कहाँ पे किया गया? तो इसका उल्लेख जो किया गया अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पाँच के एक में किया गया है कि नगरपालिका का सदस्य के रूप में चुनाव के लिए न्यूनतम इक्कीस वर्ष होना चाहिए। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का सबसे बड़ा जूट उत्पादक राज्य है? तो भारत का सबसे बड़ा जूट उत्पादक राज्य वो पश्चिम बंगाल है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि भारत जो है विश्व का सबसे बड़ा जूट उत्पादक देश भी है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से झारखंड के सिंहभूम जिले के जादूगोड़ा में किसका महत्वपूर्ण खान है। तो यह महत्वपूर्ण खान देख लेते हैं किसका है। तो यहाँ ऑप्शन जो दिया गया है, देख दिया गया है कि मैग्नीज दिया गया, पन्ना दिया गया, यूरेनियम दिया गया तथा कोयला दिया गया है। तो यह जो खान जो है वह यूरेनियम का है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। जो कि ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि ये यूरेनियम के खान जो है वहाँ पे खोदने की प्रक्रिया कब से शुरू किया गया था या खनन की प्रक्रिया जो कब से शुरू किया गया था। तो इसमें खनन की शुरुआत जो है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी से किया गया था। जो कि इसकी खोज कब किया गया था, तो इसकी खोज जो है वहाँ पे उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश राज्य के चंबल सांभल के तीन जिले में नहीं है। तो देख लेते हैं कौन सा नहीं है। तो पहला दिया गया भिंड जो कि है, अगला दिया है छिंदवाड़ा जो कि छिंदवाड़ा जो है सम, या चंबल संभाग भारत के मध्य प्रदेश राज्य के एक प्रशासनिक भौगोलिक इकाई है जिसमें ये छिंदवाड़ा नहीं आता है। बाकी यहाँ दिया श्योपुर जो कि आता है, अगला मुरैना जो कि ये भी आता है। तो इसमें नहीं वाला बताना था, तो इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा प्रस्तावना में शामिल किया गया था। यह प्रस्तावना में जो शामिल जो किया गया था, देख लेते हैं, दिया आर्थिक जो कि नहीं किया गया था। अगला है अखंडता जो कि अखंडता जो है शामिल किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं आस्था जो नहीं किया गया था। अगला राजनीतिक जो कि ये भी नहीं किया गया था, जो कि बयालीसवीं संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा प्रस्तावना में तीन शब्द शामिल किया गया था, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया था, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किसे उदार पूर्वक भारत का वायोवृद्ध पुरुष कहा जाता है। तो यह वायोवृद्ध पुरुष या the grand old man of India जो है, यह जो कहा जाता है वह दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा, जो कि वे एक बुद्धिजीव और शिक्षक थे जिन्होंने वर्ष अठारह सौ बानवे ईस्वी में ब्रिटिश संसद में पहले एशियाई होने का गौरव प्राप्त है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि विज्ञान का क्वेश्चन दिया गया, देख, देख लेते हैं विज्ञान का सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो दिया गया कि अल्ट्रासोनिक ध्वनियां वे ध्वनि होती हैं जो डैश आवृत्तियां होती हैं। तो यह जो आवृत्तियां जो होती हैं बीस के हर्ट्ज से अधिक होती हैं। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि जरा दूरदर्शिता प्रेस बायोपिया को सही करने के लिए आमतौर पर किस प्रकार का लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो यह जो लेंस जो प्रयोग जो किया जाता है द्विफोकसी लेंस का या बाईफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि लिक्विड इन ग्लास थर्मामीटर में आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले तरल पदार्थों में से एक कौन सा है। या तरल पदार्थ में जो प्रयोग जो किया जाता है अल्कोहल, इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। जो कि लिक्विड इन ग्लास थर्मामीटर एक ग्लास कोशिका ट्यूब है जिसमें एक छोर पर एक तरल भाग बल्ब होता है तथा थर्मामीटर के भीतर निहित तरल आमतौर पर पारा या शुद्ध इथेनॉल जो कि शराब वही अल्कोहल जो हो जाएगा यहाँ उसको शामिल किया जाता है। तो याद रखिएगा अल्कोहल जो होता है अल्कोहल इसमें कौन सा प्रयोग किया जाता है, तो इथेनॉल का किया जाता है या उसके जगह पे पारा का प्रयोग किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किस ईंधन का पेट्रोल के बराबर ऊष्मीय मान जो कि उसी को कैलोरीफिक वैल्यू कहा जाता है, यह किसका होता है, तो यह जो होता है किरोसिन का होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि पैंसठ नंबर जो क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया है कि मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस अंग को कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित किया जाता है। तो यहाँ बताना है आपको कि कौन सा अंग है जिसमें कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित किया जाता है, तो यह जो किया जाता है जिगर में। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प हृदय का वाल्व जो कि नहीं है, तो देख लेते हैं इसमें नहीं वाला बताना है। तो पहला दिया है हृदय कपाट जो कि है, अगला महाधमनी जो कि ये भी है, तथा अगला है त्रिक पर्दी जो कि ये भी है, तथा अगला है पट जो कि यह जो है नहीं है। तो इसमें नहीं वाला बताना है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है हाइपोकैलोमिया डैश की कमी के कारण होता है। तो यह हाइपोकैलेमिया जो यह जो होता है वह पोटेशियम के कमी से होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा, क्योंकि पोटेशियम की कमी अर्थात इसी को हाइपोकैलेमिया एक बीमारी है जिसमें खून में इलेक्ट्रोलाइट पोटेशियम की कमी हो जाती है, जैसे ऐसे शरीर में बहुत अधिक रक्त अचानक निकलने से होता है। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किस हार्मोन का तनाव से मुकाबला करने में सहायक माना जाता है। यह यह जो हार्मोन जो है तनाव से मुकाबला करने में सहायक जो होता है वह सेरोटोनिन होता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। क्योंकि आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है निम्नलिखित में से किसने रक्त प्रवाह की खोज किया था। यह रक्त प्रवाह की खोज जो किया गया था वह विलियम हार्वे द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि विलियम हार्वे जो है मस्तिष्क तथा शरीर के हृदय द्वारा पंप किए जाने वाले रक्त के परिसंचरण और गुणों को पूर्णतः विस्तृत रूप से वर्णन किए थे। आगे देखते हैं जो एक जैव रासायनिक यौगिक है, तो देख लेते हैं यहाँ एक जैव रासायनिक यौगिक कौन सा हो जाएगा, तो इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। जीवित जंतुओं में पाए जाने वाले कार्बन आधारित यौगिक जो होता है उसी को एक जैव रासायनिक यौगिक कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया एक दाई फुसफुस धमनी जो कि राइट पल्मोनरी एट्रोटरी जो है इसमें होता है, तो इसमें जो होता है वो बाई की तुलना में लंबी होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि अब फुसफुसीय धमनी या उसी को फुसफुसीय परिसंचरण कहा जाता है, जिसमें एक धमनी है जो दिल के दाहिने तरफ फेफड़े तक डीऑक्सीजनेटेड रक्त लेता है, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें प्राकृतिक ग्रीन हाउस गैस कौन सा नहीं है। तो पहला जो दिया गया दिया है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि है, अगला दिया गया नाइट्रोजन जो कि नाइट्रोजन जो है नहीं है, तो इसमें नहीं वाला ही बताना था। तथा अगला दिया जलवाष्प जो कि है, अगला है मीथेन जो कि ये भी है, तो इसमें नाइट्रोजन जो है नहीं है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन जो कि तिहत्तर नंबर देख लेते हैं क्या दिया गया है। तो तिहत्तर नंबर जो क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक उपधातु है? तो देख लेते हैं इसमें उपधातु कौन सा है। तो पहला जो दिया है टीन, जो कि नहीं है। अगला है बिस्मथ, जो कि ये भी नहीं है। तथा अगला है सिलिकॉन, जो कि सिलिकॉन जो है एक तत्व जो है एक उपधातु है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है एक मिथाइल प्रोपेन निम्नलिखित में से किसका एक समन्वय है? तो यह जो हो जाएगा इसका आंसर दो नंबर हो जाएगा, एन ब्यूटेन का होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया जे जे थॉम्सन को डैश की खोज के लिए भौतिक में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। तो यह जे जे थॉम्सन जो है, यह जो पुरस्कार जो इन्हें दिया गया था वह इलेक्ट्रॉन की खोज के लिए दिया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा, जो कि इन्होंने 1906 ईस्वी का नोबेल पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ था, जो कि भौतिक के क्षेत्र में इन्हें मिला था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है श्रृंखलन जो कि इसका गुण में प्रबल होता है, तो यह जो प्रबल जो होता है वह कार्बन होता है। इसका जो आंसर जगह चा, चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित में से कौन सा रूप बकमिस्ट्री फ्लेरिन होता है? का एक और रूप है, तो इसका एक और रूप देख लेते हैं कौन सा है। तो पहला देखो बोरोन, जो कि नहीं है। अगला है लोहा, जो कि ये भी नहीं है। अगला है फास्फोरस, जो कि ये भी नहीं है। तथा अगला है कार्बन, जो कि कार्बन जो है यह है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस में फल की बहुत तेज सुगंध आती है? तो यह फल की सबसे अधिक सुगंध देख लेते हैं। पहले है मिथाइल क्लोराइड, जो कि नहीं है, जो कि अगला है मिथाइल अम्ल, जो कि ये भी नहीं है। तथा अगला है मेथनॉल, जो कि ये भी नहीं है। तथा अगला है इथाइल एसीटेट, जो कि इथाइल एसीटेट जो है इसमें पाया जाता है, फल का बहुत तेज सुगंध। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया उस ग्रंथि का नाम बताएं जो अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करता है। तो देख लेते हैं, दिया है अग्नाशय, जो कि नहीं है। अगला है पिट्यूटरी ग्रंथि, जो कि पिट्यूटरी ग्रंथि जो है अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि यह जो है सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है, क्योंकि यह हार्मोन पैदा करता है जो अंतःस्रावी ग्रंथियों के कई कार्यों को नियंत्रित करता है। वही पिट्यूटरी ग्रंथि को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसी वजह से पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एल्डिहाइड है? तो देख लेते हैं इसमें कौन सा एल्डिहाइड हो जाएगा। तो पहला देगा प्रोपेनॉल, जो कि प्रोपेनॉल जो है एक एल्डिहाइड ग्रुप का है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो इसका रासायनिक फॉर्मूला जो होता है C H three C H two C H O होता है। आगे देखते हैं, दिया है कि आंख में प्रकाश की मात्रा के प्रवेश करने के नियंत्रित और विनियमित किया जा सकता है। तो यह जो किया जा सकता है वह नेत्र गोलिका द्वारा। इसका जो आंसर जो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया हमारे शरीर का कौन सा कोशिका को लोकप्रिय रूप में मानव शरीर का सिपाही कहा जाता है? तो मानव शरीर का सिपाही जो कहा जाता है वह श्वेत रक्त कणिकाएं को कहा जाता है, डब्ल्यू बी सी जो है इसे कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा, जो कि यह क्वेश्चन पिछले एग्जाम में पूछा भी गया है, इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आगे देखते हैं जो कि तिरासी नंबर जो क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या दिया गया? तो दिया गया कि स्तनपान के दौरान किस हार्मोन के कारण स्तनों से दूध का स्रावण होता है? यह जो दूध का स्रावण जो होता है वो पोलेक्टिन के कारण होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा, जो कि पोलेक्ट्रिन जो होता है एक कार्बनिक यौगिक होता है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन एक संक्रामक बीमारी है? तो देख लेते हैं यहाँ संक्रमण के कारण कौन सा बीमारी है। तो पहला दे खसरा, तथा अगला दे स्कर्वी, तथा अगला दे दामा, तथा अगला दे मधुमेह, जो कि यह संक्रमण के कारण जो है खसरा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। वही यहाँ दे स्कर्वी, जो कि स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से होता है। वही यहाँ दे मधुमेह, जो कि मधुमेह जो होता है वह अग्नाशय में बीटा कोशिका द्वारा जब इंसुलिन की स्रावण जो होता है अनियंत्रित हो जाता है या कम जब स्रावण होने लगता है तो यह मधुमेह रोग या डायबिटीज रोग होता है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से किस में प्रति ग्राम प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक है। तो देख लेते हैं, पहले देख सेब दिया गया, उसके बाद सोयाबीन दिया गया, उसके बाद गेहूं दिया गया, उसके बाद मूंगफली दिया गया। तो इसमें सर्वाधिक जो हो जाएगा सोयाबीन में हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि समान ज्ञान और समसामयिक मामले से क्वेश्चन दिया गया है, जो कि देख लेते हैं दिया गया किस खेल के विश्व निकाय ने ट्रिपल्स नामक एक नया खेल प्रारूप पेश किया है। यह जो पेश किया गया वो बैडमिंटन में, इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है। तो यह चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है विकेट कीपर की हेमलेट जीवन पर रखा हुआ है और बल्लेबाज के शॉट से निकलने के बाद बॉल हेमलेट पर जा लगी, ऐसा होने के कारण बैटिंग टीम को कितने पेनल्टी रन दिया जाएगा? यह जो दिया जाएगा वो पाँच रन। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा? तो चार नंबर हो जाएगा। तथा आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है रिपब्लिक टीवी के प्रबंधक और निर्देशक और प्रमुख संपादक कौन है? तो इसके संपादक जो है वह अर्नब गोस्वामी है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा खेल बोलोड्रोम में खेला जाता है? तो यह बोलोड्रोम में जो खोला खेला जाता है यह जो गेम जो है साइकिलिंग है। इसका जो आंसर हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है cricket world cup the Indian challenge पुस्तक के लेखक कौन है? तो द इंडियन चैलेंज पुस्तक के लेखक जो है यह आशीष रे हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि बानवे नंबर जो क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया। तो बानवे नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, भारत में सैन्य सेनाओं के लिए सर्वोच्च पुरस्कार जो कि श्रेष्ठ के क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा है? यह जो पुरस्कार जो हो जाएगा वो परमवीर वीर चक्र है। इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा, जो कि परमवीर चक्र जो है सेना के लोगों, चाहे वह जमीन पर हो या समुद्र में या हवा में, को दुश्मनों के समक्ष दूसरे को बचाने के लिए अत्यधिक बहादुरी या वीरता या साहस या आत्म बलिदान के लिए यह दिया जाता है, जो कि यह सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है, जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चिकनी कारी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है? तो यह जो स्थान जो है वो लखनऊ है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है एक महान भारतीय कवि और नाटककार महाकवि कालिदास के निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई है? तो देख लेते हैं इनके द्वारा कौन सी इसमें पुस्तक दिया गया जो नहीं लिखा गया है। तो सबसे पहला देख लेते हैं जो दिया है शकुंतला, जो कि लिखा गया है। अगला है ऋतु संहार, जो कि ये भी लिखा गया है। तथा अगला है मालती माधवा, जो कि मालती माधवा जो है भारत की आठवीं शताब्दी के विद्वान भवभूति द्वारा लिखा गया था, जो कि यह कालिदास द्वारा नहीं लिखा गया। तो यह कालिदास द्वारा नहीं लिखा गया है। अगला मालविका अग्निमित्र, जो कि यह जो है कालिदास द्वारा लिखा गया। तो इसमें नहीं वाला बताना है, तो इसका जो आंसर जो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि प्लेइंग it my वे आत्मकथा के लेखक कौन है? तो यह जो लिखा गया वो सचिन तेंदुलकर द्वारा लिखा गया है। इसका जो आंसर जगह एक नंबर हो जाएगा, जो कि यह पुस्तक जो है पाँच नवंबर 2014 को मुंबई में लॉन्च किया गया था। आगे देखते हैं जो कि भारतीय वन्य जीव संस्थान के अनुसार भारत में गंगा नदी डॉल्फिन की आबादी किस राज्य में सबसे अधिक है? तो यह डॉल्फिन जो सबसे अधिक जो है वह उत्तर प्रदेश में है। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया कौन सा देश विश्व में अपने सभी ग्लेशियर खोने वाला पहला देश बन गया है? तो यह जो पहला देश जो बना है वेनेजुएला बना है। इसका जो आंसर जगह चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक मूडीज रेटिंग्स को अनुमान है कि भारत वित्तीय वर्ष 2024-25 में डैश प्रतिशत की वृद्धि प्राप्त करेंगे। तो यह जो वृद्धि जो प्राप्त जो करेंगे वह 6.6 प्रतिशत, इसका जो आंसर जगह दो नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया भारत के किस मशहूर फुटबॉलर ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की है? तो यह जो फुटबॉलर जो है इसका देख लेते हैं नाम क्या दिया गया, तो पहला है सुनील छेत्री, जो कि सुनील छेत्री जो है एक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि यह कहाँ के हैं? तो यह भारत के सबसे मशहूर फुटबॉलर जो है वो सुनील छेत्री, इनका अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा है छह जून 2024 को कोलकाता में कुवैत के खिलाफ फीफा विश्व कप क्वालिफायर मैच के समय किए थे। आगे देखते हैं जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया। तो दिया गया किस देश ने दुनिया के पहले जी सिक्स प्रोटोटाइप डिवाइस का अनावरण किया है? तो यह जो अनावरण जो किया गया जापान में किया गया। इसका जो आंसर जगह तीन नंबर हो जाएगा। जो कि आज इतना ही रखते हैं। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिसे जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको Notification प्राप्त हो। और वीडियो यहाँ तक आप देख ही लिए हैं तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।